बाल आपकी पहचान है, चाहे लंबे बाल हों, छोटे बाल हो, कर्ली हेयर हो या फिर आपके बाल सिल्की हों, वो आपको एक कॉन्फिडेंस और सेल्फ एस्टीम देते हैं। लेकिन आजकल बालों के गिरने की और बाल्डनेस की इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम आ गई है कि हर कोई स्ट्रेसफुल हो जा रहा है। तो नॉर्मली देखते हैं कि 50 टू 100 स्ट्रैंड्स जो हमारे गिरते हैं दिन भर में वो नॉर्मल होते हैं। और जो सीजनल Hairfall होता है, किसी किसी का विंटर में Hairfall होता है, किसी का समर में, किसी का रेनी सीजन में, तो इस तरीके का hair fall that is completely normal. तो मतलब ये बोलना चाहती हूँ कि इस चीज़ पर हमें स्ट्रेस लेना नहीं चाहिए। लेकिन अपार्ट फ्रॉम this अगर आपके इससे भी कहीं ज़्यादा बाल झड़ रहे हों तब आपको कोशिश करनी है कि देखें कि आपको एक्चुअल एग्जैक्टली प्रॉब्लम क्या है, ताकि आप, आप root cause से उसका इलाज कर सकें। इस वीडियो में मैं आपको रीजंस दूंगी कि Hairfall एक्चुअली क्यों होता है विद साइंटिफिकली बेस्ड एविडेंस। और वीडियो के एंड में आपको क्योर के साथ साथ एंड में ऐसे दो बोनस टिप बताऊंगी जिससे आपका Hairfall तो रिड्यूस हो, होगा ही, बल्कि आपके हेयर ग्रोथ में भी हेल्पफुल रहेगा। तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। अस्सलामुअलैकुम, hello everyone, this is Doctor Tahera and you are welcome to my channel. तो स्टडीज़ के मुताबिक अबाउट 50% Hairfall हमारा हो जाता है जब हम 50 साल की उम्र तक चले जाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे रीजंस है जो इससे पहले से हमारा Hairfall स्टार्ट होता है। तो पहला रीज़न है जेनेटिक। जेनेटिक रीज़न की वजह से Hairfall बहुत ज़्यादा होता है। तो इसमें एक ट्विन स्टडी हुई थी जो जुड़वा लोगों को लेकर होती है, दो भाई दो बहनें जो ट्विन स्टडीज़ थे, उनमें देखा गया कि एक ट्विन में बहुत ज़्यादा Hairfall है और दूसरे ट्विन में Hairfall उतना ज़्यादा नहीं है, बल्कि कंट्रोल्ड में है। तो उन लोगों में देखा कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि उनके जीन्स तो सेम होते हैं। तो पाया गया कि उनका जो एनवायरनमेंट डिफरेंट है, स्ट्रेस जो ज़्यादा लेता है उनमें Hairfall बहुत ज़्यादा है, और जो डाइट लेते हैं, जो अच्छी ग़िज़ा, अच्छा ग़िज़ा खाते हैं, उनमें Hairfall का रिडक्शन कम है। तो जीन्स तो रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन इससे हमें ये पता चलता है कि डाइट की वजह से हम जीन को turn off and turn on कर सकते हैं। अब जीनोटॉक्सिक क्या है, जीन्स को ख़राब कौन करता है? अल्कोहलिज्म, जो शराब ज़्यादा पीते हैं, स्मोकिंग करते हैं, स्मोकिंग डायरेक्टली करना भी नहीं बल्कि पैसिव स्मोकिंग, जो कोई स्मोकर पी रहा हो और उसके हम सामने रहते हैं, पैसिव स्मोकर्स बहुत ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं। तो ये सारे रीजंस हैं। और ये भी रीज़न है कि जो लोग मर्क्यूरी कंटामिनेटेड फिश खाते हैं, जो फिश का कंजप्शन बहुत ज़्यादा होता है जिसमें मर्क्यूरी कंटामिनेशन है, तो एक स्टडी हुई थी जिसमें देखा गया कि बहुत ज़्यादा Hairfall हो रहा था एक ग्रुप में, तो उसको लेकर देखा गया कि उनका ब्लड टेस्ट जब हुआ स्क्रीनिंग का, तो उनमें मर्क्यूरी कंटामिनेशन बहुत ज़्यादा पाया गया। तो उन्हें एक सिंपल सा सजेशन दिया गया कि आप जो भी आपका फिश खाते हैं डाइट में उसे बिल्कुल रिड्यूस कर दीजिए या नील कर दीजिए। तो जिसने भी अपनी डाइट में से फिश को निकाल दिया या बिल्कुल कम कर दिया, उनमें Hairfall का रिवर्सल हो गया, मतलब उनका हेयर ग्रोथ अच्छा हो गया। अब दूसरा मेन रीज़न है स्ट्रेस। जो जितना ज़्यादा तनाव लेगा, जितना ज़्यादा स्ट्रेसफुल कंडीशन में रहेगा, उतने ही ज़्यादा स्ट्रेस हार्मोन्स हमारी बॉडी में डेवलप होते रहेंगे, और जितने ज़्यादा ये हार्मोन्स बढ़ते जाएंगे उसकी वजह से Hairfall होगा और आप बाल्ड भी हो सकते हैं। तो इस चीज़ को देखना है कि अगर आप कितनी भी अच्छी ग़िज़ा ले लीजिए, कितना भी अच्छा खा लीजिए, लेकिन अगर आप स्ट्रेस लेते हैं तो आपका Hairfall रिड्यूस नहीं होगा, क्योंकि हमने ट्विन स्टडी में देखा था कि जो ट्विन हद से ज़्यादा स्ट्रेस लेता है उसमें हद से ज़्यादा Hairfall होता है। तो स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक सीखिए, जैसे डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइजेस है, योगा या फिर फिजिकल एक्टिविटीज़ है, एक्सरसाइजेस है, बहुत सारे स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक है जो मैं अपने आगे चल के नेक्स्ट वीडियोज़ में बताऊंगी कि कैसे आप अपना स्ट्रेस को मैनेज कर सकते हैं। थर्ड रीज़न पे आते हैं न्यूट्रिशन डिफिशियंसी, यानी कि खाने में कुछ ना कुछ आपके विटामिन्स में कमी हो जाती है तो तब जाके आपको Hairfall होने लगता है। अब देखते हैं कि जो मल्टीविटामिन्स यूज़ करते हैं Hairfall को रोकने के लिए या फिर अपना हेयर ग्रोथ बना बढ़ाने के लिए, बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट देखते हैं हम, एड्स में देखते हैं, सेलिब्रिटीज़ बताते हैं कि ये विटामिन लेंगे या फिर अप्लाई करेंगे तो हेयर ग्रोथ आपका दुगना तिगना बढ़ जाएगा। तो क्या ये सही है या फिर एक जस्ट अ कमर्शियलाइज एड है? तो स्टडीज़ के मुताबिक इसके ऊपर रैंडमाइज कंट्रोल ट्रायल हुआ था, स्टडीज़ हुई थी इसके ऊपर, तो उसमें देखा गया कि जो अननेसेसरली मल्टीविटामिन सप्लीमेंटेशंस लेते हैं बिना कोई डिफिशियंसी के, देखा गया देखेंगे कि तो आजकल विटामिन डिफिशियंसी बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि there is excess in everything. हम जो भी खाते हैं वो हद से ज़्यादा एक्सेस हो रहा है, तो एक्सेस हो रहा है, डिफिशियंसी नहीं हो रही है। तो उस पर हम ये जो सप्लीमेंटेशंस लेते हैं, जैसे आयरन है, बायोटिन है, जिंक है, जो हम अपने हेयर ग्रोथ के लिए लेते हैं, तो उसकी वजह से उल्टे साइड इफ़ेक्ट्स आ रहे हैं। जैसे कि आप जिंक ले रहे हैं बालों के लिए तो उसके एक नेगेटिव इम्पैक्ट्स आ रहे हैं, हेयर ग्रोथ की जगह Hairfall हो रहा है। और जो आयरन एंड बायोटीन का जो आप सप्लीमेंट ले रहे हो उसकी वजह से आप में इतना हार्मोनल चेंजेस आ रहे हैं, हार्मोनल हे वायर हो जा रहा है, जिससे आप थायराइड की प्रॉब्लम को भी लीड कर रहे हैं just with a multivitamin supplement for your hair fall. And जो और एक सप्लीमेंट लेते हैं आप विटामिन ए का Hairfall के लिए, उसकी वजह से उल्टे साइड इफेक्ट्स दिखने लगते हैं कुछ ही दिनों में, जैसे कि hairloss होना, एक्सेसिव Hairfall होना, ये स्टडीज़ में पाया गया है। फोर्थ मेजर रीज़न है हार्मोनल इम्बैलेंस। जब भी आपकी बॉडी के इंटरनल हार्मोन्स होते हैं अगर वो बैलेंस में नहीं है तो आपको ये एक्सटर्नल सिम्टम्स आते हैं, जैसे Hairfall, एक्नी। तो आप देख लीजिए कि आपको अंदरूनी क्या प्रॉब्लम है, जैसे कि थायराइड में आपका Hairfall होता है और पीसीओएस, पीसीओडी में आपका Hairfall होता है, तो आप ये root cause से इलाज करिए इसका, ना कि आप कुछ भी एक्सटर्नल एप्लीकेशन ले लेंगे या फिर कुछ भी आप लगाएंगे अपने बालों पे तो ये आपको ज़्यादा दिनों तक फ़र्क नहीं पड़ेगा इसका, ये आपको फ़ायदेमंद नहीं होगा। तो मेरे वीडियोज़ हैं अवेलेबल थायराइड और पीसीओएस पे, तो आप इसको देख सकते हैं और इसको अपनी लाइफ में इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि आप अपना Hairfall भी रिवर्स कर सकें और जो ये जो प्रॉब्लम्स है थायराइड एंड पीसीओएस के वो भी रिवर्स कर सकें। फिफ्थ रीज़न है प्रेगनेंसी। प्रेगनेंसी तो एक it's not a disease, it's just a natural phenomena. तो प्रेगनेंसी में Hairfall होता है क्योंकि जो हार्मोनल चेंजेस है, प्रोजेस्ट्रॉन, ईस्ट्रोजन और जो एचसीजीज के लेवल है वो कम उतार चढ़ते बढ़ते रहते हैं, तो इसकी वजह से Hairfall होना लाजमी है।
कुछ कुछ लोगों में बहुत ज़्यादा Hairfall होता है, लेकिन आप इसकी वजह से स्ट्रेस मत लीजिए। जब भी आपका ये पीरियड फेस गुजर जाएगा, आपका हार्मोन बैलेंस में आ जाएगा, अल्टीमेटली एंड आपका Hairfall रुक जाएगा। तो you don't have to worry about this. Sixth and last major cause है मेडिकेशन। जो भी आप दवाइयाँ लेते हैं उसकी वजह से भी आपका Hairfall हो सकता है। दवाइयाँ जैसे कैंसर का ट्रीटमेंट जो लेते हैं, जो मेडिकेशंस आप यूज़ करते हैं, या फिर कैंसर थेरेपी के लिए जो रेडियोथेरेपी होता है, कीमोथेरेपी होता है, उसके साइड इफेक्ट्स होते हैं Hairfall या फिर बाल्डनेस। और दूसरे एंटीबायोटिक्स है, एंटी फंगल ड्रग्स हैं, और जो एंटी एक्नी मेडिकेशंस है जो हम खाते हैं, जो पर्टिकुलरली जो रेटिनॉइड्स होते हैं, उसकी वजह से Hairfall होता है। चाहे जो भी कॉज हो, आप अपना Hairfall लेकर डॉक्टर के पास जाते हैं बड़ी उम्मीद के साथ ताकि आपका Hairfall रुक जाए और आपके अच्छे घने लंबे बाल हो। तो इसका अप्रोच क्या है? तो जो मॉडर्न मेडिसिन में इसका अप्रोच है, जो F D A approved drug है, वो पर्टिकुलरली दो ड्रग्स हैं, जो फेनेस्ट्राइड है और मिनॉक्सिडिल है। और स्टडीज़ के मुताबिक जब इनमें ये दो F D A approved drugs के ऊपर रिसर्च किया गया, तब देखा गया कि इसमें कई ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स हैं, यानी कि ड्रग के साइड इफ़ेक्ट्स कहीं ज़्यादा है इफ़ेक्ट्स से। तो मिथ ये है कि जो F D A approved drug है या फिर जो पेटेंटेड ड्रग्स है जो हम इस्तेमाल करते हैं हेयर ग्रोथ के लिए, वो आपका हेयर ग्रोथ बढ़ा देते हैं। बल्कि ये देखा गया है कि जब भी आप ये ड्रग्स ओरली लेते हैं या टॉपिकली अप्लाई करते हैं, पर्टिकुलरली जो ओरल ड्रग्स जो आप लेते हैं फाइनास्ट्राइड का, तो उसकी वजह से जितने ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट है, जैसे कि मेल्स में इरेक्टाइल डिसफंक्शन होना, इम्पोटेंसी होना, टेस्टिकुलर पेन होना, बर्निंग इजैकुलेशन, बर्निंग मिक्चुरेशन, ये सारे बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक प्रॉब्लम है आपकी Hairfall से भी ज़्यादा। और लेडीज़ में पर्टिकुलरली ब्रेस्ट का enlargement, breast tenderness, rashes, redness, और कई कई लोगों में तो डिप्रेशन की भी बीमारी आ जाती है। और देखा गया है कि जब भी ये ड्रग हम स्टॉप करते हैं तो इसके साइड इफ़ेक्ट स्टॉप नहीं होते, it may run life long. चलिए अब आते हैं क्योर पे, आखिर हम इसका इलाज क्या कर सकते हैं। तो पहला मेन इलाज जो मैं हमेशा बोलती हूँ कि डाइट, आपको अपनी डाइट करेक्ट करनी होगी। पहले तो मैं बता दूं कि Hairfall का जो प्रॉब्लम होता है वो एक्सटर्नल आपको दिखता है, लेकिन वो प्रॉब्लम एक्चुअली इंटरनल आपके पेट से जुड़ा होता है। हमारे पेट में तकरीबन 1.4 केजी ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो गुड बैक्टीरिया, जो अच्छे बैक्टीरिया होते हैं और हमारे बॉडी के निज़ाम को संभालते हैं, रेगुलेशन में रखते हैं। जब भी इसका, इन बैक्टीरिया का बिगाड़ होता है तब जाके आपको कोई ना कोई प्रॉब्लम आती है, इंक्लूडिंग योर Hairfall. तो एक इंसिडेंटल फीकल माइक्रोबायोटा ट्रांसप्लांट हुआ था, मतलब कि uh, जिसका भी आपने सुना होगा कि ट्रांसप्लांट होता है, बोन मैरो ट्रांसप्लांट या फिर लीवर ट्रांसप्लांट और हेयर ट्रांसप्लांट भी सुना होगा, लेकिन फीकल माइक्रोबायोटा ट्रांसप्लांट एक ऐसा टर्म है जो आजकल बहुत ही ज़्यादा चल रहा है। एक ऐसा हेल्दी इंडिविजुअल जिसका पेट का माइक्रोबायोटा यानी माइक्रो ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया बहुत ही अच्छे हों और जिसका निज़ाम बहुत ही अच्छा हो, तो उसका हम फीकल मैटर यानी आम ज़बान में टॉयलेट लेकर हम उसका ट्रांसप्लांट करेंगे एक ऐसे इंडिविजुअल में जिसका पेट के बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो और जिससे बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो वो बैक्टीरिया ना होने की वजह से। तो वैसे ट्रांसप्लांट किया गया एक औरत में जिसको था ulcerative colitis, severe form of एक स्टमक डिसऑर्डर था। इंसिडेंटली देखा गया कि वो कम्प्लीटली बाल्ड थी और after the transplant she had a growth. तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप जाइए माइक्रोबायोटा ट्रांसप्लांट कराइए। The main bottom line of this is make your gut happy, अपने पेट को खुश रखिए, यानी डाइट को करेक्ट कीजिए। तो whole food plant based diet एक ऐसी प्रूवन डाइट है जो आपके इंटरनल बैक्टीरिया, जो गुड बैक्टीरिया होते हैं उसको बढ़ाते हैं और बैड बैक्टीरिया को घटाती हैं। तो आपको lots of fruits and lots of vegetables लेना है। एंड स्टडीज़ के मुताबिक जो सीड्स खाते हैं, पर्टिकुलरली द पंपकिन सीड्स, जो पंपकिन सीड्स खाते हैं, एक टीस्पून भी ले लेंगे आप तो आपका Hairfall का रिडक्शन 50% तक रिड्यूस होगा। एंड ये आपको लॉन्ग रन में लेना है, about three to five months consecutive, consecutively to see a good result. ऐसा नहीं है कि एक दो दिन में खाएंगे तो आपको रिजल्ट दिखने लगेगा, you will see a difference. ये सीड के साथ साथ आपको दूसरे सीड्स इंक्लूड करने हैं जो आप उमूमन, अ, फ्रूट्स के साथ खाते नहीं, फेंक देते हैं, जैसे कि वाटरमेलन सीड है, तरबूज के बीज है, खरबूज के बीज है और सनफ्लावर के बीज है। तो बीजों को आपको अपनी डाइट में इंक्लूड करना है, या तो रॉ, रॉ फॉर्म में या तो स्मूदीज़ में डाल के पीजिए। और आपको स्पेशल, अ, लिक्विड्स पीना है, जैसे कि ग्रीन जूस है, रेड जूस है। ग्रीन जूस में आपको आ जाएगा जितने भी हरे पत्ते होते हैं उनका जूस बनाना है और उसे पीना है एक दिन, और दूसरे दिन आपको पीना है रेड जूस। रेड जूस में आपको आएगा particularly the, uh, apple beetroot carrot juice, या अगर एप्पल आप अफोर्ड नहीं कर सकते या फिर अवेलेबिलिटी नहीं है तो यू कैन यूज़ टमाटो। जो टमाटर मिलता है जो लोकली एवरीवेयर, अ, अवेलेबल है तो आप उसको, अ, यूज़ कर सकते हैं। ऑल्टरनेटिवली रेड और ग्रीन जूस पीजिए। एंड आपको सोया मिल्क पीना है, सोया मिल्क जो होता है हफ्ते में एक बार पीना है। स्टडीज़ में देखा गया है कि जो सोया मिल्क लेते हैं 40% Hairfall का रिडक्शन उनमें देखा गया है। और आपको आपकी डाइट में स्प्राउट्स इस्तेमाल करने हैं, सोया बीन्स इस्तेमाल करने हैं और हॉट पेपर्स जैसे कि, अ, रेड bel पेपर है, अ, कैप्सिकम, अ, शिमला मिर्च जिसे कहते हैं, जितना ज़्यादा है आप वो इस्तेमाल करें अपनी डाइट में। और मैं बता दूं कि जो सोया मिल्क है या फिर सोया बीन्स जो आप इस्तेमाल करते हैं वो सिर्फ ऑर्गेनिक लेना है आपको, क्योंकि आजकल पेस्टिसाइड कंटेमिनेशन बहुत ज़्यादा है, तो it won't work for you अगर आप ऑर्गेनिक में नहीं जाएंगे तो। और ये चीज़ आपको 5 महीनों तक करनी है लगातार। सेकेंड है फास्टिंग, यानी रोज़ा उपवास रखना। अब डेली तो रोज़ा उपवास, अ, रखना मुश्किल है, लेकिन इंटरमिटेंट फास्टिंग जिसे कहते हैं, जब आप डिनर फिनिश करते हैं सेवन ओ क्लॉक को, जब आप डिनर फिनिश कर देंगे उसके बाद से सुबह के ब्रेकफास्ट तक लाइक ऑलमोस्ट अबाउट, अ, टेन ओ क्लॉक आपको कुछ खाना पीना नहीं है, बिल्कुल, अ, फास्टिंग स्टेट में रहना है। ये बिल्कुल आसान फास्टिंग है क्योंकि रात भर तो आप सोते हुए रहते हैं, तो इसमें कोई, अ, मुश्किल की बात नहीं है, तो ये आराम से कर सकते हैं आप। और जिससे बन पड़े वो हफ्ते में एक बार या 15 दिन में एक बार, अगर ना हो तो 20 दिन में एक बार कंप्लीट डे फास्टिंग कर लीजिए।
तो उससे आपको फ़ायदा होगा, क्योंकि फास्टिंग करने से हमारी बॉडी में से टॉक्सिन्स निकलते हैं। पर्टिकुलरली जो आपका स्कैल्प है, स्कैल्प से आपका ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज हो जाएगा और जितना हेल्दी स्कैल्प होगा उतने ही ज़्यादा हेयर ग्रोथ होंगे आपके। थर्ड है सनलाइट। हमेशा बोलती हूँ कि सनलाइट फ्रीली अवेलेबल है, जिसे हम बहुत ही ज़्यादा अंडर एस्टिमेट करते हैं। सनलाइट लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि सनलाइट से विटामिन डी का सिंथेसिस होता है और विटामिन डी के सिंथेसिस से आपकी जो स्कैल्प बोन है वो स्ट्रांग होती है और जब भी एक कोई बोन स्ट्रांग होती है तो हेल्दी स्कैल्प होता है, हेल्दी जब स्कैल्प होता है तो ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है और जब भी ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है आपका हेयर ग्रोथ बहुत ही अच्छा होता है। फोर्थ है हेयर केयर रिजीम। अब आपके एक्सटर्नल, इंटरनली तो हम लोग देख लिए कि इंटरनली क्या करना है, क्लेंजिंग कैसे होगी आपकी बॉडी की, अंदर की तो सफाई सफाई हो गई, अब बाहर का देखेंगे कि हेयर ग्रोथ को कैसे अच्छे से करना है। तो पहला है आपको हेयर मास्क लगाना है। हेयर मास्क एकदम नेचुरल है। आपको मेथी सीड्स लेना है, मेथी सीड्स वन टेबल स्पून ले लीजिए और उसको पानी में भिगो कर रखिए, एटलीस्ट चार घंटे भीगने चाहिए। अगर स्प्राउटेड है तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। मेथी सीड्स में आप हैंडफुल ऑफ करी लीव्स, जो करी पत्ता या फिर करिया पाक जिसे कहते हैं, वो यूज़ कर सकते हैं। एंड इसको आप फ्रेश एलोवेरा प्लांट जो होता है, छोटा सा एलोवेरा प्लांट आप उसमें डाल दीजिए एंड उसको अच्छे से ग्राइंड कर दीजिए, थोड़ा बहुत पानी डालकर एक पेस्ट बन जाएगा। वो पेस्ट को आपको लगाना है आपके सारे स्कैल्प पर एंड एक से डेढ़ घंटा रखना है और उसे नॉर्मली वॉश करना है पानी से, या फिर आप कोई ऐसा शैम्पू यूज़ कर सकते हैं जो नेचुरली प्रिपेयर्ड हो। तो हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे कि एक नेचुरल शैम्पू आप घर में कैसे बनाएं जिससे आपका Hairfall रुके और हेयर ग्रोथ कैसे है। So stay tuned with us. आप जब भी शैम्पू यूज़ करते हैं तो ध्यान रखिए कि वो सल्फेट फ्री, पैराबेन फ्री हो और उसका इंग्रेडिएंट लिस्ट देखिए कि अगर जितने सारे केमिकल नेम्स आपको जो भी दिखते हो तो समझ जाइए कि आप अपने स्कैल्प का खराबा कर रहे हो और आपकी लॉन्ग रन में Hairfall का प्रॉब्लम फिक्स नहीं होगा। जो चीज़ मैं बताने जा रही हूँ वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसे हम कहते हैं वीट ग्रास थेरेपी। ये एक ऐसी थेरेपी है जो थोड़ी सी मुश्किल है लेकिन इतनी पोटेंसी रखता है ये थेरेपी में कि अगर आप ये थेरेपी तीन महीने इस्तेमाल करें तो जो बाल्ड होते हैं, जिसमें बिल्कुल बाल नहीं होते, उनके सर से भी बाल उगने के चांसेस बढ़ जाते हैं, अलॉन्ग विथ अगर आप वो डाइट लेंगे और दूसरे थेरेपीज़ करेंगे तो। जिसमें अगर थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है तो उनके लिए तो ये मिराकुलसली वर्क ज़रूर करेगा। वीट ग्रास थेरेपी ये है कि जो वीट ग्रास होती है, यानी कि गेहूं के जवारे, जो प्लांट्स होते हैं गेहूं के, उसको निकालना है ग्रास को और उसे ग्राइंड करके उसका जूस एक्सट्रैक्ट करना है। अबाउट 25 टू 30 एम एल आप अपने स्कैल्प पे अप्लाई करना है रात में एंड सुबह आप उसको वॉश कर लेना है। ये ऐसा तीन महीने तक लगातार करें। जब भी आप जूस एक्सट्रैक्ट करें स्कैल्प के लिए, थोड़ा बहुत juice like ten to fifteen M L आप उसे पी लीजिए। ये आपके इंटरनल क्लेंजिंग भी करेगा, प्लस हेयर ग्रोथ को दुगनी तिगनी तेज़ी से बढ़ाएगा। तो कंसिस्टेंटली अगर ये करेंगे तो डेफिनेटली हेयर ग्रोथ होगा ही होगा। तो अब हेयर केयर रेजिम में आपने ये सब देख लिया कि मास्क क्या अप्लाई करना है, शैम्पू कौन सा यूज़ करना है और कौन सी थेरेपी इस्तेमाल करनी है। अब देखेंगे कि ब्लड सर्कुलेशन हम स्कैल्प का कैसे बढ़ाएं। तो ऑयलिंग करना है आपको ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाने के लिए। जो हल्का सा मसाज होता है, रफ मसाज नहीं, हल्का सा सर पे जो मसाज करते हैं आपको, कोकोनट ऑयल या भृंगराज ऑयल जो कि कोल्ड प्रेस या वुड प्रेस्ड होना चाहिए। तो जब भी आप ये ऑयल अप्लाई करते हैं, या तो नाइट में अप्लाई करें और सुबह नहा लीजिए, या फिर नहाने से एक डेढ़ घंटा पहले अप्लाई कर दीजिए और नहा लीजिए। इससे आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा Hairfall रुकने में। अब फिफ्थ पॉइंट है कि क्या-क्या चीज़ें आपको अवॉइड करनी है। आपको अवॉइड करना है एनिमल फूड, पैक्ड फूड, क्योंकि आपने देखा था कि सिर्फ एक फिश कंजप्शन की वजह से Hairfall हुआ, बाल्डनेस हुआ। तो जब भी आप ये चीज़ रोक देते हैं तो आपका प्रॉब्लम वहीं पे रुक जाता है। और जो भी चीज़ें आपको पैकेट फॉर्म में आती हैं, फैक्ट्री से आती हैं, वो सारे चीज़ें आपको रोकनी होंगे। एंड आपको रोकना है कि कच्चे बालों में कंघी करना बंद करना होगा। और जो ब्लो ड्राइंग करते हैं आप, जो हेयर ड्रायर यूज़ करते हैं, हेयर स्ट्रेटनर्स यूज़ करते हैं, वो बंद करना होगा। और जो केमिकल ट्रीटमेंट्स में जाते हैं, हार्श केमिकल ट्रीटमेंट, जो कलरिंग कराते हैं हेयर्स का, ये सारी चीज़ें आपको बंद करनी होगी। और जो केमिकल शैम्पू यूज़ करते हैं पर्टिकुलरली, वो आपको बंद करना है। और जब भी नहाते हैं आप तो आप वार्म वाटर का इस्तेमाल करें, ना कि हॉट वाटर का, क्योंकि हॉट वाटर से हमारे जो प्रोटीन्स होते हैं जो हेयर फॉलिकल्स के, वो डैमेज हो जाते हैं और वो ईजिली ब्रेक होते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी कि वो दो बोनस टिप क्या थे। बोनस टिप ये है कि आपको अपनी जो प्लास्टिक की कंघी है जो आप यूज़ करते हैं उसे फेंकनी है, जो कोम यूज़ करते हैं आप रेगुलर वाला, और उसकी जगह आपको वुडन कोम यूज़ करना है। वुडन कोम इसलिए क्योंकि वुडन कोम से आपका स्कैल्प सर्कुलेशन बढ़ता है और वो नेचुरल होता है, प्लास्टिक फॉर्म में नहीं होता, और उसकी वजह से आपके हेयर फॉल्स रिड्यूस होते हैं और हेयर ग्रोथ में आपको हेल्प करता है इनडायरेक्टली। तो प्लास्टिक कोम की वजह से इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी क्रिएट होती है। आपने बचपन में देखा होगा कि जब भी आप बाल को कंघी करते हैं और छोटे-छोटे पेपर्स को उसके ऊपर रखते हैं तो वो पेपर अट्रैक्ट होते हैं। तो इसमें इससे ये साबित होता है कि जब भी हम प्लास्टिक की कोम करते हैं तो आपके स्कैल्प वीक होता है और आपके रूट्स निकलने लगते हैं। तो replace your plastic comb with a wooden comb. Second bonus tip is head down tilt therapy, यानी कि आपके आ, सर को नीचे रखना है ताकि आपका ब्लड सर्कुलेशन स्कैल्प का बढ़ जाए और हेयर रीग्रो हो और Hairfall रिड्यूस हो। हेड डाउन टिल्ट आप कई तरीके के कर सकते हैं, जो ये पिक्चर मैं बता रही हूँ वो पिक्चर में आप देख सकते हैं कि हेड डाउन टिल्ट कैसे कर सकते हैं आप घर में। तो ये पर्टिकुलरली अगर आप एक घंटा करेंगे तो काफ़ी होगा आपके लिए। और कुछ ऐसे पोस्चर्स, ऐसे एक्सरसाइजेस जिसकी वजह से आपका हेड ज़मीन की तरफ आता हो, उससे भी आपका स्कैल्प सर्कुलेशन एनहांस होगा। Hairfall के सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये हेल्पफुल होगा और आप ये दूसरों तक भी पहुंचाएं, क्योंकि ये प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा आम खास है। तो ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें ताकि हम मोटिवेट हो सकें और ऐसी ही एजुकेशनल वीडियोज़ आप तक पहुंचा सकें। अगर आपको कोई भी मेडिकल कंडीशन हो और आप हमारी हेल्प चाहते हैं ताकि आपका डिजीज़ रिवर्स हो, तो आप हमें अप्रोच कर सकते हैं और कंसल्ट कर सकते हैं।
एंड ये जो नंबर दिया गया है आप उसके थ्रू हमें व्हाट्सएप मैसेज करें ताकि आप अपना डिजीज़ रिवर्सल हमारी गाइडेंस और कंसल्टेशन में कर सकते। Thanks for watching this video. Thank you.